नमस्कार, स्वागत है आपका परफेक्ट Timeline में और मैं हूं अजयदीप सिंह। इस वक्त हमने हमारे साथ जो मैम खड़े हैं वो बहुत ही बड़ी शख्सियत हैं। आपको बताना चाहेंगे ममता शर्मा जी, एसपी साउथ की बात करें जम्मू की, तो अब मैम आपसे जल्दी में जानना चाहेंगे क्योंकि आपको भी जल्दी है। अ, सबसे पहले महिलाओं को लेकर हम बात कर रहे हैं, तो घर में जो है महिलाओं को कहीं ना कहीं जो एक्रीडेशन है वो नहीं मिलता, एक मान्यता नहीं मिलती, तो बाहर सोसाइटी में किस तरीके से आप समझती हैं कि पुलिस डिपार्टमेंट क्या कर रहा है महिलाओं के लिए?
पुलिस डिपार्टमेंट महिलाओं के लिए बहुत आगे, हमेशा आगे ही रहा है, चाहे वो उनके सशक्तिकरण की बात हो या उनको रिप्रेजेंटेशन देने की बात हो। मेरे ख्याल से इस वक्त पुलिस डिपार्टमेंट में बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट पोस्ट पर बैठी हैं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं या वो सब डिविजन्स हैं या इस तरह के जोनल एसपीज़ हैं। तो पुलिस डिपार्टमेंट हमेशा आगे रहा है महिलाओं के सशक्तिकरण।
मैम, क्राइम को लेके जम्मू की बात करें ख़ास तौर पर, किस तरीके से देखती हैं महिलाओं से जुड़ा जो क्राइम है, क्या उसके रेट में कोई सुधार आया है, कोई नीचे की तरफ कोई ग्राफ आया है?
बिल्कुल आया है। अगर आप कंपैरिजन करें बाकी जगहों और जे एंड के में, तो महिलाओं के अगेंस्ट क्राइम का रेट काफ़ी कम है बाकी जगहों से। और पुलिस की हमेशा प्रायोरिटी रही है कि क्राइम अगेंस्ट वुमेन जो है वो उसको सख्ती से देखा जाए, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कम है क्राइम रेट।
जी, आपके तजुर्बे से जुड़ी अगर हम बात करें, 2004 में आपने इस प्रोफेशन में जो है आप हाँ, आई थी, कदम लिया था, किस किस तरह के ऑपरेशंस को आपने अंजाम दिया और किन में आपको सक्सेस भी मिली?
सत्रह साल की सर्विस में मैंने काफ़ी सारा डिफरेंट नेचर के काम किए हैं। ऑपरेशंस में भी मैं रही हूँ, उसमें एक्टिव जो हमारे ऑपरेशंस हैं उनमें पार्टिसिपेट किया है। इंटेलिजेंस गैदरिंग का डिपार्टमेंट का मैं बहुत देर तक हिस्सा रही, सीआईडी का, वहाँ पे काम किया है। ऑपरेशनल ड्यूटीज़ बहुत ज़्यादा दी हैं मैंने, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो रहा है।
जी जी, एक आखिरी सवाल मैम आपसे, आ, आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को लेकर आप क्या समझती हैं? जम्मू की अगर बात करें, कई इलाके क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म से काफ़ी ग्रस्त रहते हैं, तो उसमें कितना सुधार देखते हैं या कितना इंपॉर्टेंट रोल पुलिस का होता है?
उसमें सुधार आप लोगों ने खुद देखा होगा, क्योंकि जम्मू तो हमेशा रहा ही है हिट लिस्ट पे, और बहुत बार हमने देखा कि बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ पे फ़िदायीन हमले हुए हैं। लेकिन पुलिस अलर्ट है, हमारी फोर्सेस अलर्ट हैं, और आपने भी देखा होगा पिछले कुछ सालों में काफ़ी सुधार इस चीज़ में आया है।
जी, और आखिरी आप क्या मैसेज जम्मू की उन लड़कियों को देना चाहेंगी, जम्मू कश्मीर की उन लड़कियों को देना चाहेंगी जो इस फील्ड में आना चाहती हैं, इस प्रोफेशन में, जो बिल्कुल नो थैंक्स प्रोफेशन है, थैंकलेस अगर मैं कहूँ तो, उन महिलाओं के लिए आप क्या कहेंगी?
मेरा सब महिलाओं से यही मैसेज है कि आप और किसी डिपार्टमेंट में जाना चाहें या ना जाना चाहें, पुलिस डिपार्टमेंट में ज़रूर आइए और बहुत खुले दिल से आइए।
जितना सेफ़ आप यहाँ महसूस करेंगी, बाकी किसी डिपार्टमेंट में इतना सेफ़ महसूस नहीं करेंगी।
जी, धन्यवाद मैम, धन्यवाद। तो ये थी मैम ममता शर्मा जी, इन्होंने अपना कीमती समय हमें इस समय दिया और इनके हम आभारी रहेंगे। और आपको बता दें कि इस तरह की जब महिलाएं आती हैं और इस तरह के प्रोफेशन में जब आती हैं तो बहुत बड़ी मिसाल जो है बहुत उन लोगों के लिए होती हैं जो शायद ही लड़कियां इस प्रोफेशन में आने के बारे में सोचें, जो अपने घरों के दायरे में रह जाएं। और ये इस तरह का एक बड़ा एग्जाम्पल है और आने वाले समय में इस तरह की जब महिलाएं क्षेत्र में उतर कर के काम करेंगी तो बहुत कुछ सीखने को हमारी घर की बेटियों को मिलेगा। ये थी आज की हमारी बड़ी न्यूज़ इंटरव्यू। आप बने रहिए परफेक्ट Timeline के साथ। राज्य की तमाम बड़ी खबरों के लिए मुझे दीजिए इजाज़त मेरे कैमरा पर्सन सुनील शर्मा के साथ। नमस्कार।